नमस्कार में हूँ अंजली दॉमर और आप देख रहे हैं प्रदेश समाचान नेटवर्थ उत्तर प्रदेश के प्रताफगड में टीबी पत्रकाज सुलब श्रीबास्तप की संदिक मौत का मामला सामने आया है एक दिन पहले ही सुलब ने हत्या की आशंका जताते हुई सुरक्षा की मांग की थी उन पर हमली की आशंका जताई जा रही है हालांकि पुलिस का कहना है कि उनका एक्सिडेंट हुआ है वहीं इस मामले पर कॉंग्रेस महासचे प्रेंका गंधी वड्रा ने ट्वीट कर योगी सरकार पर हमला बोला है सुलब श्रीबास्तप ने शराम माफियों के खिलाफ एक खबर चलाई थी उसके बाद से ही उन पर हमले की आशंका थी उन्होंने बारे जून को ही ADG और SP को पत्रिलिक का सुरक्षा की मांग की थी उन्होंने चिट्थी में अपनी जान को खत्रा बताया था हत्या की आशंका जताने के बाद अगले ही दिन 13 जून को शुलब कोतबाली के कट्रा रोड पर इंट भट्टे के पास अर्द नग्न अवस्था में मिले थे उनके सिर पर चोट के गहरे निशान थे ATS ने बताया कि घटना तब हुई जब सुलब असलहा फैक्टरी पर कारवाही की खबर करके लोट रहे थे घटना की सूचना मिलते ही उनकी साथी पत्रकार मनीश ओजा मौके पर पहुँचे और एंबुलेंस से उन्हें जिलास पताल ले गए जहां डॉक्तरों ने उन्हें म्रत घोशित कर दिया घटना की जानकारी मिलते ही कहरा मश गया सुलब अपने पीछे अपनी पत्नी और दो बच्चों को छोड़ गए हैं वहीं पुलिस इस मामले को दबाने में जुटी हुई है अपर पुलिस अधिक्च सुरिंद वेदी इसे एक्सिडेंट बता रहे हैं पुलिस ने शब को प मेल आइकन दबाना ना भूलें